नमस्कार, F&O की पाठशाला में आपका स्वागत है। मैं हूं मानसी दवे और वायदा बाजार की एबीसीडी में फ्यूचर्स से आगे हम ऑप्शंस पर पहुंच चुके हैं। यहां पर कुछ कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कर रहे हैं हम। at the money option समझा जा रहा है, ये समझा रहे हैं जी बिजनेस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी जी। अनिल जी,
एक बार फिर से बता दूं, at the money option वो है जो करेंट मार्केट प्राइस के सबसे नजदीक की स्ट्राइक प्राइस का ऑप्शन है।
स्ट्राइक प्राइस, जी बिल्कुल।
क्लियर है?
लेकिन हाँ, लेकिन पिछले एपिसोड में आपने ये कहा था कि अब आने वाले क्लास में आप समझाएंगे कि इसे खरीदना या बेचना कब चाहिए और साथ ही इसके फायदे और नुकसान क्या है।
देखिए, कोई भी चीज हो खरीदने या बेचने की, सबसे पहली चीज तो आपका व्यू क्लियर होना चाहिए।
हम्म।
आपको तेजी करनी है या मंदी करनी है।
हम्म।
अगर आपको तेजी करनी है तो आपके पास दो तरीके हैं, Call option खरीदिए या put option बेचिए।
हम्म।
मंदी करनी है तो दो तरीके हैं, put option खरीदिए, Call option बेचिए। लेकिन at the money ये ऑप्शन आपको कब खरीदना कब बेचना चाहिए, इस बात पर डिपेंड करता है कि क्या आप वाकई में एक एग्रेसिव ट्रेड लेना चाहते हैं।
हम्म।
आमतौर पर आप एग्रेसिव ट्रेड कब लेते हैं? जब आप फ्यूचर्स में डायरेक्टली ट्रेड करते हैं, क्योंकि फ्यूचर्स में तुरंत भाव ऊपर नीचे होते हैं, राइट?
हाँ।
सेम। लेकिन फ्यूचर्स वाले भाव के ऊपर नीचे का फायदा उठाना हो लेकिन रिस्क कम रखनी हो, तब at the money option आपके बड़े काम आते हैं।
हाँ, आपने बताया था रिस्क से बचाता है ये।
हाँ, कैसे? देखिए, सिंपल चीज है। आज समझिए Nifty में ग्यारह हजार के आसपास का भाव चल रहा है और आपने ग्यारह ही हजार के आसपास फ्यूचर खरीदा, तो समझिए आज आपने पोजीशन खत्म नहीं की, कल पोजीशन ओपन रखी, ठीक है, और भगवान न करे कल Nifty सौ पॉइंट नीचे खुला सीधा, तो आपके तो सौ पॉइंट का नुकसान लग गया, मार्क टू मार्केट लॉस आ गया तुरंत,
हम्म। बिल्कुल। हाँ।
ठीक है। ये रिस्क हमेशा रहेगी फ्यूचर्स में। इसको कम करना हो तो कैसे करें? खत्म तो नहीं कर सकते, देखिए कम कर सकते हैं, और कम करने का तरीका है at the money option खरीदिए।
ठीक है।
फर्ज करिए at the money call option आपने खरीदा सवा सौ रुपए में, उतनी प्रीमियम आपने दी।
ओके।
नेक्स्ट डे Nifty सीधा नौ सौ पॉइंट नीचे खुला, ठीक है, तो आपका ग्यारह हजार का स्ट्राइक प्राइस का आपने at the money option खरीदा एक सौ पच्चीस रुपए में, Nifty खुला सीधा दस हजार नौ सौ।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो वैसे देखा जाए तो अगर आपने फ्यूचर खरीदा होता तो सीधा सीधा सौ पॉइंट का नुकसान हो जाता, लेकिन ऑप्शन का दाम उतना नहीं गिरेगा, शायद वो पचहत्तर रुपए अस्सी रुपए पे आके रुक जाए, उतना कम हो जाए, यानी कि एक सौ पच्चीस रुपए आपने जो प्रीमियम दी उसका दाम चालीस पैंतालीस रुपए रहेगा।
बिल्कुल।
तो आपने उतनी रिस्क कम कर ली, जितना नुकसान अदरवाइज लग सकता था उससे कम लगा।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि क्या होता है ऑप्शन में जब आप ट्रेड करते हैं तो प्रीमियम के साथ साथ वॉलेटिलिटी, दूसरी चीजें भी होती हैं जो ऑप्शन की प्राइस में होती हैं। इसलिए at the money option आपने खरीदा तो जितना Nifty गिरा उतना नुकसान नहीं हुआ, लेकिन जितना Nifty बढ़ता है, समझिए at the money option है ग्यारह हजार एक सौ में, तो जितना Nifty बढ़ा ऑलमोस्ट उतना आपका ऑप्शन भी बढ़ जाएगा, क्योंकि वो इन द मनी ऑप्शन हो जाता है।
ग्यारह हजार, हाँ।
वो मैं अगली बार बताऊंगा इन द मनी ऑप्शन क्या होता है, लेकिन वो इन द मनी ऑप्शन हो जाता है और ऐसे में आपको लगभग लगभग पूरी अपसाइड मिलती है, थोड़ी कम मिलेगी, क्योंकि समझिए आपने ग्यारह हजार एक सौ में
हम्म।
ग्यारह हजार की स्ट्राइक प्राइस का ऑप्शन आपने सवा सौ रुपये में खरीदा, Nifty सौ पॉइंट ऊपर खुल गया, आपने Call option खरीदा है,
हम्म। हम्म। जी।
तो अब ये एक सौ पच्चीस रुपये वाला ऑप्शन एक सौ पच्चीस नहीं बढ़ेगा, थोड़ा कम बढ़ेगा, हो सकता है एक सौ पाँच, एक सौ दस ही बढ़े।
हम्म।
तो आपके लिए जो मुनाफा सौ रुपए का होना चाहिए, सौ पॉइंट का होना चाहिए, उससे थोड़ा कम होगा। लेकिन आप ये देखिए आपकी रिस्क भी तो कम हो रही है। समझिए दो सौ पॉइंट Nifty नीचे गिर जाता तो भी आपने तो जो सवा सौ रुपये प्रीमियम दिया उतना ही नुकसान हुआ।
फ्यूचर में ज्यादा रिस्क होता।
हाँ, तो आप फायदा पूरा उठा रहे हैं at the money option में और रिस्क को कम कर रहे हैं, इसलिए at the money option popular है एक लिहाज से, खरीदारी करने के लिहाज से। अब तो फिर बेचता कौन है?
हाँ,
जब फायदा सब खरीद खरीद वालों, खरीदने के वालों को ही मिल रहा है तो बेचने वाले को भी तो नुकसान होगा ना।
कुछ फायदा हो, हाँ,
तो फिर बेचता कौन है? जो बेचने वाले वो तो स्मार्ट है ही, मैं हमेशा कहता हूं।
इन्हें फायदा नहीं होगा तो वो बेचेंगे नहीं।
हाँ, तो होता क्या है, जब आप at the money option बेचते हो तो प्रीमियम भारी भरकम मिलती है। क्यों? क्योंकि वहां पर आप जैसे एक एक पॉइंट ऊपर या नीचे हुआ उस हिसाब से भाव चेंज होता है, तो जो बेचने वाला है उसको कुशन बड़ा मिल जाता है।
हम्म।
और जैसे कोई उतार चढ़ाव कम हुआ, वक्त निकला, वैसे ही at the money option की प्रीमियम धीमे धीमे कम होती जाती है। तो जिन लोगों ने ऑप्शन बेचा है उनको उसका फायदा मिल जाता है।
हम्म।
रिस्क थोड़ी ज्यादा है लेकिन फायदा होने की गुंजाइश भी ज्यादा है, है ना।
ठीक है,
तो इसलिए at the money option में वो ट्रेडर ट्रेड करना पसंद करते हैं जो बड़े एग्रेसिव हैं, खुलकर मार्केट में खेलना चाहते हैं, लेकिन फिर भी फ्यूचर्स की अनलिमिटेड रिस्क रखने के बजाय ऑप्शंस के जरिए ट्रेड करते हैं।
और लिमिटेड रिस्क।
लिमिटेड रिस्क है, स्पेशली खरीदारी खरीदने वालों को।
तो ये कह सकते हैं कि अगर इंडेक्स गिर गया तो नुकसान कम होगा, लेकिन इंडेक्स अगर चढ़ा तो फायदा अच्छा खासा होगा।
हाँ, फायदा भी थोड़ा सा कम होगा लेकिन उतना कम नहीं।
लेकिन ठीक है, और इसके खरीदार भी हैं और बेचने वाले भी और सेलर्स भी हैं।
हाँ हाँ, नहीं नहीं, वो तो ट्रेड तो तभी होगा मानसी जी, सबको ही खरीदना तो एक्सचेंज थोड़ी बेचेगा। <laughs> ट्रेडर तो चाहिए ना, एक्सचेंज थोड़ी खरीदता बेचता है कि हमारे पास ऑप्शन है आओ ले जाओ, <laughs> है ना।
जी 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 बिल्कुल ठीक है। <laughs> नहीं नहीं,
तो वो तो दो लोग जब तक नहीं होंगे, एक खरीदने वाला एक बेचने वाला, तब तक ट्रेड तो होगा नहीं।
ट्रेड बनेगा ही नहीं।
आमतौर पर हम ये कहते हैं जिन लोगों को बीटीएसटी करना है, buy today sell to tomorrow, यानी कि अभी खरीदा कल सुबह बेच देना है, और स्पेशली इंडेक्स में करना है, Nifty में, उन लोगों के लिए at the money option अच्छा है।
जी। ठीक है।
हालाँकि जितना Nifty, सपोज आपने आज Call option खरीदा, Nifty का ग्यारह हज़ार भाव चल रहा है, ग्यारह हज़ार की स्ट्राइक प्राइस का आपने Call option खरीदा अस्सी रुपये में, नेक्स्ट डे Nifty चालीस पॉइंट ऊपर खुला, यानी कि ग्यारह हज़ार चालीस, तो आपके ग्यारह हज़ार के Call option का भाव एक सौ दस रुपये हो जाएगा, अस्सी से एक सौ दस, तो आपको मिले तीस रुपये।
हम्म। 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 जी।
Nifty बढ़ा भले ही चालीस, आपको शायद थोड़ा कम मिलेगा तीस, लेकिन भगवान न करे अगर Nifty सौ डेढ़ सौ दो सौ नीचे खुल जाए किसी भी वजह से, तो आपकी रिस्क तो खत्म हो गई।
बिल्कुल।
रिस्क कितनी? अस्सी रुपए की है, अस्सी से ज़्यादा आपका जाएगा नहीं।
हाँ।
तो इसलिए आमतौर पर जो बीटीएसटी करने वाले लोग हैं उनके लिए ये ठीक है। दूसरा, इसमें कॉस्ट भी कम लगती है ट्रेड करने के लिहाज से। आप पूरा फ्यूचर खरीदोगे तो पूरे फ्यूचर पे कॉस्ट, एसटीटी, ब्रोकरेज, ये वो, ऑप्शन में आपकी कॉस्ट कम लगती है।
महँगा।
ठीक है। अच्छा, तेजी करनी है तो वो तो है ही Call option, मंदी करनी है तो putoption खरीद के चले जाइए at the money वाला, तो वो भी कर सकते हैं।
हाँ।
अच्छा, जो बेचने वाले लोग हैं वो थोड़ा सा लंबा व्यू रखते हैं, और अगर उनका भी शॉर्ट व्यू है तब भी उनको लगता है कि अगर कुछ नहीं हुआ और Nifty वहीं का वहीं खुल गया कल, तो वैसे दो चार रुपए तो प्रीमियम गिर ही जाएगी, तो पुट तो ऑप्शन बेचने वाले को भी फायदा हो जाता है।
हम्म। ठीक।
अगर बड़ा मूव आ गया तो ऑप्शन खरीदने वाले को फायदा हो जाएगा, बड़ा मूव नहीं आया तो ऑप्शन बेचने वाले को फायदा हो जाएगा। और इसलिए at the money option बड़े पॉपुलर हैं।
चलिए, तो एक पॉपुलर और बेहतरीन कॉन्सेप्ट at the money, लेकिन एक और शब्द हमने सुन लिया है इन दी मनी। अगली class out of out of the money.
और out of the money नहीं सुना,
हाँ, तो ये अगली क्लास और उसके बाद वाली क्लास, आपको जुड़े रहना होगा हमारे साथ।
<laughs> बहुत सारे।
नमस्कार।